A very good evening to all of you. सभी का वार्म वेलकम है Yet Your English Tutor पे। मेरा नाम है अमन बहल। आज सुबह का द हिंदू का फर्स्ट Editorial पढ़ेंगे, Killing the Licence इसका टाइटल है। अब यह आर्टिकल लिखा हुआ है कुछ एनजीओज पे जिनकी फॉरेन फंडिंग को भारत सरकार ने रोक दिया है। इनको विदेशों से पैसा आता था, लेकिन सरकार का ये कहना है कि ये पैसे का गलत इस्तेमाल ये एनजीओज कर रहे थे। अब पूरा माजरा देखेंगे, पूरी कहानी देखेंगे। आज का आर्टिकल आपको ग्रामर और वोकैब में बहुत हैवी मिलेगा, तो ये छह क्वेश्चंस मैं आपके सामने रख रहा हूँ। पूरे मन से आप जो ग्रामर और वोकैबुलरी सीखोगे, स्ट्रक्चर सीखोगे, वही स्ट्रक्चर्स और वोकैब और ग्रामर इन क्वेश्चंस को सॉल्व करेगी। तो मन से सीखो और क्लास के लास्ट में इसका मैं आपको सोल्यूशन करवाता हूँ। कोशिश करो छः में से छः आपको मार्क्स मिले। चलिए आइए कुछ नया सीखते हैं। जब क्लास शुरू करते हो तो पहले क्विज को एक ट्राई दिया करो, फिर क्लास खत्म होती है तब फिर से क्विज को ट्राई दिया करो, आपको पता लगे आपने कितना इंप्रूव किया। और साथ में नया साल शुरू हो रहा है, थर्टी फर्स्ट दिसंबर है, आप सभी को एडवांस में मैं बधाइयाँ दे रहा हूँ। नए साल पे कुछ अच्छा करना है, पूरे प्लान के साथ, मन के साथ में नया साल शुरू करें। जो भी आप करना चाह रहे हो ना, उस काम को इस साल आपको अच्छे से लग के करना है। करेक्ट, Killing the Licence, लाइसेंस को किया जा रहा है किल। किल का मतलब जानते हैं, मार देना। लाइसेंस आप जानते हैं, बहुत ही कॉमन सा वर्ड है। बात किसकी हो रही है? बात हो रही है ऑन एनजीओज एंड फंडिंग। कुछ एनजीओज और उनकी फंडिंग की बात की जा रही है। उनके फंडिंग लाइसेंस सरकार जो है जब्त कर रही है, नए लाइसेंस इशू नहीं कर रही। अब देखो, लाइसेंस नाम का एक कॉमन सा जो वर्ड है, इस पर मैं आपको एक छोटा सा एक कॉन्सेप्ट बता देता हूँ। दो वर्ड्स हैं अपने पास, लाइसेंस और एडवाइस। कुछ और भी वर्ड्स हैं, लेकिन ये दो सबसे कॉमन है, जिनकी नाउन और वर्ब फॉर्म जो है थोड़ी डिफरेंट होती है। लाइसेंस क्या आ रहा है? सी। और लाइसेंस क्या आ रहा है यहाँ पे? एस। अगर वर्ब चाहिए हो लाइसेंस देने वाली, किसी को लाइसेंस देना है तो इस वर्ब वाली फॉर्म को यूज़ करें, एस वाली को। इसकी second form, third form, ING form बनाएं। और अगर नाउन की बात की जाए लाइसेंस की, सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट बनाना हो किसी सेंटेंस में, तो सीई वाला लाइसेंस इस वर्ड को यूज़ करें। यही सेम आप एडवाइस के साथ में करेंगे, एडवाइस सी के साथ बन जाएगा सलाह नाउन फॉर्म में, एडवाइस एस के साथ में बन जाएगा सलाह देना, किसी को मशवरा देना। अब मैं आपको प्रैक्टिकली बताता हूँ ये कैसे यूज़ करोगे आप। द सी ए एडवाइस्ड या advised us to apply for a licence या licence for the shop. C A ने हमें एडवाइस किया, सलाह दी कि हम अप्लाई करें एक लाइसेंस के लिए, दुकान के लिए, है ना, दुकान चलाएं तो एक लाइसेंस के साथ। तो मुझे बताओ सी ए सब्जेक्ट है, इसकी वर्ब क्या होगी? एडवाइस्ड। वर्ब फॉर्म में एडवाइस क्या लेती है? एस लेती है। तो आप ये सी ई ये जो देख रहे हो ना, इसको निकाल दो, ठीक है। वर्ब चाहिए तो वर्ब रखो, नाउन चाहिए तो नाउन रखो। सी ए को आपने वर्ब देनी थी, आपने एडवाइस्ड एस वाली, एस वाली दे दी। अच्छा, अप्लाई किसके लिए करना है? एक लाइसेंस के लिए। नाउन चाहिए आपको अ आर्टिकल के बाद, फॉर प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट। लाइसेंस होता है सी वाली फॉर्म में नाउन, तो इस एस वाली फॉर्म को यहाँ से निकाल दो।
क्लियर है इतना मामला? सेंटेंस को ब्रेक करो, जो वर्ड चाहिए हो उसके हिसाब से करेक्ट वर्ड को चूज करो। तो यहाँ पे एस, यहाँ पे सी, इस तरह से आपको लगाना होता है। ध्यान रखें अमेरिकन इंग्लिश के अंदर इन दोनों वर्ड्स में कोई डिफरेंस नहीं है, वो सी लगा देते हैं वर्ब वाली फॉर्म में और यहाँ भी सी लगा देते हैं, पर अपने ब्रिटिश इंग्लिश को फॉलो करते हैं तो हमारे हिसाब से अमेरिकन रूल्स यहाँ पे नहीं लगते हैं इंडिया में। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब देखेंगे टाइटल पैराग्राफ को डिटेल में। कॉन्सेप्ट सीखते जाया करो, नोट करते जाया करो, है ना। एक लाइक और एक शेयर देना जरूर से सेशन को, ताकि और स्टूडेंट्स तक पहुंचे। कह रहा है the government must give a more transparent account of its actions against NGOs. कह रहा है सरकार को मस्ट गिव देना ही चाहिए, और क्या देना चाहिए? और ज़्यादा क्लियर, और ज़्यादा ट्रांसपेरेंट, और ज़्यादा पारदर्शी अकाउंट यानी कि ब्यौरा। तो सरकार को एक हिसाब या ब्यौरा देना ही चाहिए जो और ज़्यादा पारदर्शी और ज़्यादा साफ हो, क्लियर हो। अब ये ब्यौरा किस चीज़ का भाई, ये बता रहा है ऑफ लगा के, इसके एक्शंस का, सरकार की हरकतों का, और किसके खिलाफ ये बता रहा है अगेंस्ट लगा के एनजीओज के खिलाफ। तो जो भी सरकार एक्शन एनजीओज के खिलाफ लेती है उन सभी एक्शंस का एक ठीक ठाक सा साफ सुथरा सा ब्यौरा सरकार को लोगों के सामने रखना चाहिए। एक्शन लिया लेकिन सबको बताओ हमने क्यों लिया है, क्या सबूत थे और किस वजह से एक्शन लेना जरूरी था। सरकार की वो है गवर्नमेंट की मस्ट गिव। जब भी कंट्री की गवर्नमेंट की बात कर रहे हो तो जी को बड़ा कर दें, इसको प्रॉपर नाउन की तरह ट्रीट करें। अब द गवर्नमेंट का मतलब अपने आप से ही हम भारत सरकार की बात कर रहे हैं ना, इस जी को बड़ा करने के वजह से। चलिए सब्जेक्ट वर्ब को ग्रीन और पिंक कलर में आपको पकड़ते जाना है हर सेंटेंस के अंदर, आपकी अंडरस्टैंडिंग इसी से डेवलप होती है ना। ग्रीन कलर में सब्जेक्ट, पिंक कलर में उसकी वर्ब। अब एक काम करेंगे, जल्दी से अपने इस पूरे आर्टिकल की देख लेते हैं वोकैबुलरी, ताकि इसको स्मूथली अपने एक साथ पढ़ पाएँ। किसी भी एग्जाम के लिए प्रिपेयर कर रहे हो, अपनी ऐप को डाउनलोड कर लेना प्ले स्टोर पे और आईओएस पे, दोनों पे अवेलेबल है। मेरे द्वारा बनाए हुए सभी डिज़ाइन कोर्सेज आपको इस ऐप पे मिलेंगे। बैंकिंग का कोर्स चल रहा है, एक साल का कॉम्बो फोर सेवेंटी फाइव रुपीज़ में, आज लास्ट डे है डिस्काउंट का, कल से आपको जीएसटी एडिशनल कोर्सेज में लगने लगेगा। तो फोर सेवेंटी फाइव में बैंकिंग, फोर सेवेंटी फाइव में बेसिक से एडवांस्ड इंग्लिश राइटिंग, दोनों कोर्सेज का फायदा उठा सकते हैं। कल से जीएसटी लगने लगेगा तो आपके थोड़े से दाम कोर्सेज के इंक्रीज हो जाएंगे। पॉकेट कोर्सेज भी हैं एसएससी के, बैंकिंग के, पचास पचास रुपये में, इनका फ़ायदा भी ले सकते हो। ऐप रिलेटेड कोई भी क्वेरी हो इस नंबर पे आप मुझे व्हाट्सअप करें, आपको मेरी टीम रिप्लाई करेगी कुछ घंटों में। चलिए ये अपनी वोकैब शीट है, पुराने और नए सारे वर्ड्स इसमें अपडेट करता हूँ। चलो ये शीट आपको टेलीग्राम ग्रुप में मिल जाती है ना, इसको डाउनलोड कर लिया करो। रोज़ शाम को नई शीट अपडेट करता हूँ मैं, पुरानी वाली शीट हटा दिया करो, नई वाली शीट जो है यूज़ कर लिया करो। आ, पुराने वर्ड्स हैं अपने पास आज दो, डेबिलिटेट और प्रिसाइज, और दो नए वर्ड्स हैं, एक फ्रेज है स्टैंड टू डू समथिंग और एक वर्ड है एम्पल। चारों को देखेंगे।
डेबिलिटेट आप जानते हैं किसी को अपाहिज बनाना, किसी को मजबूर कर देना, है ना। चाहे तो हाथ पांव तोड़ के अपाहिज बना दो या फिर किसी को मजबूर कर दो कि वो अपाहिज जैसा बिहेव करने लगे, तो डेबिलिटेट करते हो आप उसको। मेक वीक करना, किसी को कमजोर बनाना। जैसे prolonged strikes have debilitated the industry, लंबे वक्त से चलने वाली स्ट्राइक्स ने, हड़तालों ने, प्रोलॉन्ग स्ट्राइक्स ने इंडस्ट्री को पूरी अपाहिज बना दिया, डेबिलिटेट कर दिया है। अब इंडस्ट्री के पाँव नहीं तोड़े हैं, है ना, इंडस्ट्री के तो पाँव होते ही नहीं है। कहने का मतलब है इंडस्ट्री इतनी वीक हो गई है कि अपाहिज आदमी की तरह चलने लगी है। तो डेबिलिटेट का मतलब इस तरीके से लिटरल और फिगरेटिव दोनों फॉर्म में यूज करें। डेबिलिटेट को वीकन बोलना बोलेंगे, पैरालाइज करना बोलेंगे, क्रिपल करना बोलेंगे और अंडरमाइन करना बोलेंगे। चारों का मतलब होता है किसी को कमजोर या अपाहिज बनाना। डेबिलिटेटिंग इसकी एडजेक्टिव फॉर्म है कमजोर बनाने वाला या अपाहिज बनाने वाला, डेबिलिटेटिंग। चलिए नया वर्ड है अपने लिए प्रिसाइज, बहुत पहले कर चुके हैं, इसको हिंदी बोलते हैं सटीक, exact, accurate. The management has issued precise directions for the workers. Management ने बहुत ही सटीक सी डायरेक्शंस को, दिशा निर्देशों को वर्कर्स के लिए इशू किया है। इतने बजे आओगे, इतना काम करोगे और इतने बजे जाओगे, इतने पैसे मिलेंगे। प्रिसाइज डायरेक्शंस हैं, बिल्कुल सटीक है। अब ये सब प्रिसाइज होता है, इसको वेल डिफाइंड या अनएम्बिगुअस भी बोलते हैं। आज इस अनएम्बिगुअस वर्ड का बिल्कुल उल्टा जो कि होता है एम्बिगुअस, जो कि बिल्कुल भी सटीक ना हो। देखो अनएम्बिगुअस तो क्या हो गया, प्रिसाइज का सिनोनिम मतलब सटीक। अगर अन निकाल दूंगा तो जो बिल्कुल भी सटीक ना हो, टेढ़ा मेढ़ा सा हो, अजीब सा हो, उसको बोलते हैं एम्बिगुअस। इस वर्ड को आर्टिकल में आज आप देखोगे, ठीक है। चलो प्रिसाइज और अनएम्बिगुअस से इसको आप नोट कर लेना कनेक्ट करके। आ, एक फ्रेज अपने पास नया, स्टैंड टू डू समथिंग, ये आपने बहुत बार देखा होगा। इसका मीनिंग क्या होता है आज आप आर्टिकल में देखोगे। इसका मीनिंग होता है किसी काम के लिए लायक होना, एलिजिबल हो जाना किसी चीज़ के लिए। जैसे all ticket buyers stand to win a car in the lottery. Lottery में सभी के सभी टिकट खरीदार जो हैं, बायर्स हैं, वो एलिजिबल हैं जीतने को एक कार को। तो जिस जिसने टिकट की लॉटरी लॉटरी की टिकट ली है वो सब स्टैंड टू विन करते हैं कार को, वो सभी एलिजिबल हैं इस कार को जीतने के लिए। आया समझ में? स्टैंड टू डू समथिंग मतलब किसी काम के लिए एलिजिबल हो जाना। इसको आप गेट टू डू समथिंग भी बोल सकते हो, to become eligible to do something भी बोल सकते हो। आज के आर्टिकल में ये फ्रेज आने वाला है। चलो लास्ट अपना वर्ड है आज का एम्पल। इसका मतलब आप जानते हो प्लेंटीफुल, जो बहुत सारा हो, बहुतायत में हो, है ना, जो बहुत ज़्यादा हो। Despite ample evidence against him the accused denied having murdered the victim. बावजूद बहुत सारी सबूतों के, एविडेंस के उसके खिलाफ जो अक्यूज था, जो अभियुक्त था, उसने मना कर दिया मर्डर किया होने को विक्टिम को। सब कुछ उसके, सारी उसकी सीसीटीवी फुटेज थी, उसकी फ़ोन हिस्ट्री थी, सब कुछ था, उसकी जीपीएस लोकेशन भी पुलिस के पास थी, लेकिन फिर भी वो कोर्ट में जाके क्या बोलता है, मैंने कोई मर्डर नहीं किया, सारी एविडेंस झूठी है। तो एम्पल मतलब बहुत सारा, प्लेंटीफुल, अबंडेंट, साइजेबल। अब देखो इसके लिए एक अच्छा वर्ड बता रहा हूँ, कोपियस।
ठीक है, कोपियस बहुत सारा होता है कोपियस, ये वर्ड बहुत एडवांस वर्ड है, याद रखना। तो यही चार वर्ड्स हैं आज के। कंटिन्यू रखें अपने रिवीजन को। सैटरडे संडे में आपको रिवीजन में क्लासेस मैं दे रहा हूँ, है ना, डिटेल में करवा रहा हूँ, क्लासेस भी आ रही हैं। अब आपको रिवीजन करना है बाकी का। 600 के करीब वर्ड्स कर चुके हैं हम एसएससी बैंक्स के लिए, ये मोर देन इनफ है अगर इन वर्ड्स को आपने अच्छे से मेरे साथ कर लिया है या रोज़ कर रहे हो। चलो समरी टाइम किस बारे में लिखा हुआ है पता लगे। सबसे पहले आपको समझना है एक एक्ट को जिसका नाम है FERA, foreign contribution regulation act 2010। पहले इसका नाम हुआ करता था फेमा, है ना, फेमा से इसका नाम फेरा किया गया। इस एक्ट का क्या काम है? अगर आप एक इंडियन हो और किसी दूसरी कंट्री से पैसा मंगाते हो तो सरकार को पूरा हक है जानने का कि वो पैसा किस लिए आया है, किस काम का पैसा था वो, कहीं वो पैसा ब्लैक मनी का, एक्सटॉर्शन का या हवाला का तो नहीं है। और अगर वो है तो उस एक्ट के नीचे आपको इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट नाम की एक एजेंसी है भारत सरकार की, ईडी बोलते हैं, ये आपको गिरफ्तार भी कर सकती है, आपको पकड़ के ले जाएगी, आपसे पूछताछ भी करेगी। अब इस एक्ट का फ़ायदा उठा करके सरकार ने क्या किया है, भारत के कुछ फॉरेन एनजीओज का फंडिंग बंद करवा दिया, फॉरेन फंडिंग। अब हमारा आर्टिकल ये कह रहा है कि आपने इसलिए करवाया बंद क्योंकि ये एनजीओज आपको लगता है कि देश विरोधी है ना, एंटी नेशनल एक्टिविटीज़ में इन्वॉल्व है, तो आपने ठीक किया होगा इस काम को अगर आपने ऐसा किया है तो। लेकिन जो भी वो एंटी नेशनल एक्टिविटीज़ ये करते थे और आपके पास सबूत है, उन सभी सबूतों को भी आपको दुनिया के सामने रखना पड़ेगा, क्योंकि जिन एनजीओज की फंडिंग आप बंद कर रहे हो वो सिर्फ इंडियन इंडिया में काम नहीं करते हैं, दुनिया भर में करते हैं। जैसे कि Amnesty International, Missionaries of Charity, जैसे कि एक एनजीओ है रेड क्रॉस सोसाइटी, तो ये पूरी दुनिया में काम करते हैं, इंडिया स्पेसिफिक काम नहीं करते हैं। इतने बड़े एनजीओज की अगर आप फंडिंग रोक रहे हो तो कुछ तो आपके पास सबूत होना चाहिए, और है तो सबके सामने रखो। बस आज के यही आर्टिकल की समरी है। आज की टोन है एथिकल और राइचस, सही काम करना है हमें, अगर इरादा सही है तो उसके पीछे का ब्यौरा भी सही होना चाहिए। एथिकल या राइचस समरी में लिखा गया है, है ना, टोन में। टेक्स्ट बुक के वन ईयर पास पे छः महीने की एडिशनल वैलिडिटी भी मिल रही है आपको इकतीस दिसंबर मिडनाइट तक। एक जनवरी से पहले फ़ायदा उठा लेना, फर्स्ट जनवरी से प्राइस भी बढ़ने वाले हैं टेक्स्ट बुक की तरफ से। चलिए कह रहा है if the past few years of enhanced measures against non governmental organisations यानी कि NGOs operating in India had not put enough of a squeeze on them, then the Ministry of Human Affairs long drawn out process of scrutinizing their foreign funding licenses by year end is sure to do so. कह रहा है अगर पिछले कई सालों की जो एनहांस्ड मेजर्स हैं, बढ़े हुए मेजर्स हैं, कदम हैं, और किसके खिलाफ भाई? खिलाफ है अगेंस्ट एनजीओज के। अच्छा कौन से एनजीओज भाई? जो इंडिया में करते हैं ऑपरेट।
कह रहा अगर पिछले कई सालों के ये जो मेजर्स है ना, कह रहा अगर उन्होंने नहीं पुट किया है, नहीं रखा है इनफ ऑफ ए स्क्वीज को। स्क्वीज का मतलब होता है दबाव, इनफ का मतलब होता है पर्याप्त, काफ़ी। कह रहा अगर उन्होंने ऑलरेडी पहले से ही काफ़ी दबाव नहीं डाला है, इनफ ऑफ ए स्क्वीज नहीं डाला है इन एनजीओज के ऊपर, कह रहा अगर ऐसा नहीं हुआ है ना तो क्या हुआ भाई? कह रहा तो फिर देन जो ये मिनिस्ट्री है भारत सरकार की होम अफेयर्स की, कह रहा है इसकी एक लंबी खिंची हुई process, long drawn out process, सालों दर साल चलने वाली जो प्रोसेस है, और किस चीज़ की भाई? स्क्रूटनाइज करने की, एग्जामिन करने की, जांच करने की इनके फॉरेन फंडिंग लाइसेंसेस को हर साल के एंड में बाय ईयर एंड, कह रहा है वो जरूर ही इस काम को करेगी, is sure to do so. तो कह रहा है अगर पिछले दो तीन सालों में आपने इनको बहुत परेशान नहीं भी किया है ना, तो अब जो कर रहे हो ना आप, इससे ज़रूर वो परेशान हो जाएंगे, चाहे वो पहले हुए हों या ना हुए हों। आ गया समझ में? घुमा फिरा के बोला जलेबी की तरह है ना, टोंट टोंट मार रहा है। फ्यू ईयर्स जो है इसकी वो है हैड नॉट पुट। ऑपरेटिंग यहाँ पे एक एडजेक्टिव है, वो वाले एनजीओ जो ऑपरेट कर रहे हैं, वर्ब के आईएनजी फॉर्म एनजीओ नाम के नाउन को मॉडिफाई कर रही है प्रेजेंट पार्टिसिपल बन के। लॉन्ग ड्रॉन आउट मतलब लंबा खींचा हुआ, ड्रॉ आउट मतलब खींचना, लॉन्ग मतलब लंबा, तो लंबा खींचा हुआ। प्रोसेस की वर्ब है इज स्क्रूटनाइज करना, एग्जामिन करना, प्रोब करना, टेस्ट करना, सबके सब इन्वेस्टिगेट करना, जांच करने के सिनोनिम है। सरकार हर साल जो है इनकी जांच करती है, फॉरेन फंडिंग कितनी हुई है और किस मकसद से पैसा भारत में आया था। अब आपसे एक छोटा सा है सवाल, ठीक है, सेंटेंस की स्ट्रक्चर आप देख चुके हो। सवाल ये है, हैड नॉट पुट, ऐसा कौन सा रूल आ गया कि हैड के बाद में वर्ब की थर्ड फॉर्म हमने नहीं रखी? हैड नॉट पुट यानी पुट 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 है ना, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है ना, तो ऐसा कौन सा ग्रामर रूल आ गया कि यहाँ पे वर्ब की फर्स्ट फॉर्म रख के हमने अपना काम चला दिया? चलो आराम से वीडियो को पॉज करो, अपने आप से पूछो, फिर मैं आपको पूरा रूल समझा देता हूँ। देखो रूल ये है सीधा सा, ये वर्ब की थर्ड फॉर्म है, आप समझ नहीं पाए इस वर्ब को। ये ऐसी वर्ब है जिसकी V one V two V three same होती है, वी वन भी पुट, वी टू भी पुट और वी थ्री भी पुट। अब सवाल ये है कि पुट वर्ब तो आपने सीख ली, ऐसी और भी होंगी दस पंद्रह बीस पचास, तो मैं आपको कुछ ऐसी वर्ब्स बता देता हूँ जो अक्सर आप एग्जाम्स में देखते हो और आपको पता होना चाहिए उनकी V one V two V three same होती है। ये वो वाली हैं जो खास हैं, जो आपको बार बार चकमा देंगी, जैसे कि पुट आपने देख लिया अभी, ठीक है, कट देख लो। फिर है एक रीड नाम की वर्ड वर्ब, इसको सेकंड फॉर्म को रेड बोल देते हैं, थर्ड फॉर्म को रेड बोल देते हैं, लेकिन चलती ये रीड ही है, स्पेलिंग चेंज नहीं होती। रीड रेड रेड बोल दो, पर रीड की स्पेलिंग चेंज मत करो। एक सेकंड रुक जाना। हम्म, इसके अलावा अब देखो अच्छी वाली वर्ब है जैसे कि हर्ट, हर्टेड हर्टेड नहीं होता, हर्ट फॉर्म फॉर्म को चेंज नहीं करेगी, हर्ट वर्ब। फिर उसके बाद है स्प्रेड, स्प्रेड मतलब फैल, फैलना, इसको भी ईडी ईडी लगा के नहीं बढ़ाया जाता। फिर है कास्ट, ब्रॉडकास्ट, फोरकास्ट, कोई भी कास्ट वाली वर्ब है उसकी फॉर्म को चेंज नहीं करते। फिर एक वर्ब है कोस्ट, कोस्ट का मतलब है कीमत होना, है ना, कोस्टेड कोस्टेड भी नहीं लिखा जाता। फिर एक वर्ब है हमारे पास स्प्लिट। फिर एक वर्ब है बर्स्ट, इसकी भी सेकंड और थर्ड फॉर्म बर्स्टेड नहीं होती, बर्स्ट ही रहेगी, V one V two V three. फिर ऐसी फॉर्म है एक वर्ब है बिड। बिड का मतलब होता है बोली लगाना, अगर बोली लगा रहे हो second form third form bid ही रहेगी, लेकिन बिड का मतलब गुड बाय बोलना भी होता है, तो गुड बाय फॉर्म में बिड बेड बिडन हो जाती है। तो ये एक ही वर्ब है, दोनों काम करती है। अगर बोली लगाने की बात हो रही हो तो bid bid bid, good bye बोलने की तो बिड बेड बिडन। ऐसी बहुत सारी वर्ब्स अपनी बेसिक ग्रामर में अपने कर चुके हैं, वहाँ से आप पूरी लिस्ट को रिफर कर सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। अ, आज के क्विज में ये कॉन्सेप्ट आपको मिलेगा। कह रहा है, अ, हम्म, कहाँ गया? कह रहा है close on the heels of the news that the Missionary of Charities group had been denied a renewal of its licence under the FERA Act या Foreign Contribution Regulation Act 2010 amended in 2020 comes the revelation that more than four-fifths of the applications of 22,000 plus NGOs that have sought renewal have yet to be scrutinized. Correct close on the heels of, ये ऑन द हील्स ऑफ कल भी आया था फ्रेज है, इसका मतलब होता है बिल्कुल पीछे पीछे। हील का मतलब है एडी, अगर ऑन द हील्स ऑफ हो तो किसी के बिल्कुल पीछे पीछे हो, उसकी एडी पे हो। तो कह रहा है बिल्कुल ही पीछे पीछे या इमीडिएटली आफ्टर इस न्यूज़ के, इस खबर के, दैट वो ये कि ये जो एनजीओ है मिशनरीज ऑफ चैरिटी ग्रुप, कह रहा है इसको डिनाई कर दिया गया है एक रिन्यूअल, इसका रिन्यूअल जो है मना कर दिया गया है, और किसका रिन्यूअल, इसके लाइसेंस का, और किसके अंडर, इस एक्ट के नीचे। और ये कौन सा एक्ट है जो 2020 में अमेंड किया गया था, जिसको सुधार भी किया गया है। कह रहा है इस न्यूज़ के बिल्कुल पीछे पीछे, इस न्यूज़ के बिल्कुल बाद क्या हुआ, कम्स द रेवलेशन, ये नई न्यूज़, ये नया डिस्क्लोजर, ये नई रेवलेशन आती है, कम्स होती है, दैट वो ये कि से ज़्यादा और किससे, चार पाँच से, मतलब फोर बाई फाइव फिफ्थ से जो एप्लीकेशन है दो हज़ार बाईस, बाईस हज़ार प्लस एन जी ओज़ की, तो बाईस हज़ार का चार बटे पाँच यानी कि अस्सी परसेंट से भी ज़्यादा जो है ना, और ये वो एन जी ओज हैं जिन्होंने सॉर्ट किया है एक रिन्यूअल को। तो कह रहा है इतनी सारी जो है ना वो अभी येट टू बी स्क्रूटनाइज्ड हैं, इतनी सारी एप्लीकेशन में अभी भी जांच होना बाकी है। आया समझ में? लंबा सेंटेंस है, एक बार इसकी स्ट्रक्चर देखेंगे। मिशनरीज ऑफ चैरिटी ग्रुप की वर्ब है हैड बीन डिनाइड, रेवोल्यूशन की वर्ब है कम्स, और four fifth of the applications की वर्ब है हैव और टू बी स्क्रूटनाइज्ड, है ना, यहाँ पे पैसिव इन्फिनिटिव आपने लगा दिया। दैट आया एनजीओज के लिए, that have sought, NGOs plural noun है इसलिए दैट की वर्ब भी प्लूरल है। तो जैसे ही इसकी न्यूज़ आई तो हमें पता लगा कि बाईस हज़ार और भी रखी हुई एप्लीकेशन है जिसमें से चार बटे पाँच को गवर्नमेंट ने अभी भी जांच करना भी बाकी है। तो पहले जांच होगी फिर उनके लाइसेंस उनको दिए जाएंगे। अब इस सेंटेंस के स्ट्रक्चर आपने देख लिए, ऑन द हील्स ऑफ मतलब पीछे पीछे। अ, अब एक छोटा सा ग्रामर रूल करेंगे इसमें। फोर फिफ्थ, देख लेते हैं इसको। देखो वन थर्ड्स मतलब एक बटा तीन, वन फोर्थ मतलब एक बटा चार, वन फिफ्थ मतलब एक बटा पाँच, टू थर्ड मतलब दो तिहाई, ये तीन चौथाई और ये पाँच बटा मतलब सात बटा पाँच, सेवन फिफ्थ कर दो या फिफ्थ सेवन कर दो, है ना। तो इनका आपको ध्यान रख क्या रखना है, अगर शुरू में वन आ रहा है तो लास्ट में एस नहीं आएगा, ठीक है, एस नहीं आएगा। और अगर शुरू में वन नहीं आ रहा, जैसे टू आ रहा है, तो लास्ट में एस जरूर आएगा। यहाँ थ्री आ रहा है ना तो लास्ट में एस जरूर आएगा। यहाँ पे सेवन आ रहा है ना तो लास्ट में एस जरूर आएगा। तो जब भी ऐसे रेशोज को आप देखेंगे तो आपको क्या देखना है, अगर शुरू में वन आ रहा है तो लास्ट में एस नहीं आएगा। वन थर्ड लिखोगे, थर्ड्स नहीं लिखोगे, वन फोर्थ लिखोगे, वन फोर्थ नहीं लिखोगे। लेकिन two three four five six seven one के अलावा शुरू में कोई भी नंबर आ जाए, है ना, टू आ जाए, थ्री आ जाए, सेवन आ जाए, लास्ट का एस बहुत ज़रूरी है, ऐसे ही लिखा जाता है। दूसरी चीज़, इनकी वर्ब कैसे बनेगी? वर्ब का इनसे कोई भी कनेक्शन नहीं है, वर्ब बनेगी इनके बाद में आने वाले नाउन के हिसाब से। वन थर्ड के बाद में सिंगुलर वर्ब भी आ सकती है, प्लूरल वर्ब भी आ सकती है, टू थर्ड के बाद में भी, थर्ड्स के बाद में भी सिंगुलर और प्लूरल वर्ब यूज हो सकती है। आपको चेक करना है इनके बाद में नाउन कैसा रखा गया है। For example, one thirds of the gentry in the city is या आर मिलियनर. जो एक तिहाई यानी वन थर्ड जेंट्री है, जेंट्री का मतलब होता है अरिस्टोक्रेसी, कुलीन वर्ग, घराने वाले लोग। तो इस सिटी के एक तिहाई जो घराने हैं इस सिटी के, वो मिलियनर हैं, वो अपने आप में लखपति हैं। सबसे पहली चीज़, वन थर्ड्स लिखा हुआ है, इस एस को आप निकाल देंगे, वन लगा हुआ है ना तो पीछे एस नहीं आएगा। दूसरा, वर्ब को चेक करेंगे जेंट्री के हिसाब से। जेंट्री का मतलब होता है कुलीन लोग, बड़े घराने के लोग, ये एक प्लूरल नाउन है। जेंट्री और जो पीपल है इनको हमेशा प्लूरल वर्ब दी जाती है। जेंट्री के हिसाब से आप यहाँ पे लगाएंगे आर, तो one third of the gentry in the city are millionaire, है ना, इज मिलियनर नहीं। इस नाउन के हिसाब से वर्ब आ रही है, वन थर्ड के हिसाब से नहीं आ रही। ये नाउन आप कर चुके हो बेसिक ग्रामर सीरीज में, जेंट्री को हमेशा प्लूरल वर्ब देनी है, पीपल को प्लूरल वर्ब देनी है ना, बेसिक ग्रामर के कॉन्सेप्ट ही आपको यहाँ पे करवा रहा हूँ। चलो, three seventh of the equipment has या have been sold in the auction. Equipment जो है तीन चौथाई वो बेचा जा चुका है ऑक्शन के अंदर। सबसे पहली चीज़ थ्री सेवन्थ लिखा हुआ है, पीछे एस लगाओ। क्यों लगाना पड़ेगा? क्योंकि शुरू में थ्री आ रहा है। अब वर्ब कैसे चूज करेंगे? वर्ब चूज करेंगे इक्विपमेंट के हिसाब से। इक्विपमेंट एक ऐसा नाउन है जो हमेशा सिंगुलर वर्ब लेता है, ये भी बेसिक ग्रामर में आप कर चुके हो। तो वर्ब यहाँ पे हैज लगाओगे ना कि हैव। मामला सेट है इतना, बस यही कॉन्सेप्ट है, आपको बार बार देखने को मिलेगा। चलिए आगे बढ़े। अ, हम्म, याद रखें ये सारे कॉन्सेप्ट आपको बेसिक ग्रामर में करवा दिए जा चुके हैं। अगर आप अभी चैनल पे आए हैं, आपको लग रहा है कि आप ये पढ़ नहीं पा रहे हो ठीक से, कैसे शुरुआत करनी है, होम पेज पे जाओ चैनल के, इस प्लेलिस्ट को चलाना शुरू करो। Complete English grammar for all competitive exams, structured way में पूरी एसएससी और बैंक की ग्रामर फ्री ऑफ कॉस्ट आपको करवाई गई है। अगर आप सीख सकते हो तो यहाँ से भी सीख सकते हो, किसी कोर्स की आपको ज़रूरत नहीं है। चलिए, कह रहा है unless the government Extends the deadline by midnight, all of them stand to lose their ability to access international funding in the new year. कह रहा है अगर ऐसा ना हो, अनलेस, अनलेस वर्ड का मतलब ही क्या होता है, अगर ऐसा ना हो। कैसा ना हो भाई, अगर सरकार एक्सटेंड ना करे उनकी डेडलाइन को मिडनाइट तक, आज रात 12 बजे तक, तो ये सभी के सभी जो है ना स्टैंड टू होते हैं। स्टैंड टू आपको याद है ना, एलिजिबल होना, किसी काम के लायक होना। तो ये सभी के सभी एलिजिबल हो जाते हैं खो देने को, लूज कर देने को, उनकी एबिलिटी को जो है एक्सेस करने की, पहुंच रखने की इंटरनेशनल फंडिंग को नए साल में। रात ब-, रात को 12 बजे तक अगर इनकी डेडलाइन को नहीं बढ़ाया गया तो नए साल में एक पैसा ये इंटरनेशनली नहीं ले सकते, क्योंकि सरकार ने भी इनकी जो है ना इनकी प्रोसेस भी शुरू नहीं की है इनकी स्क्रूटनी करने की, इनकी एप्लीकेशन को। गवर्नमेंट की वर्ब है एक्सटेंड्स, ऑल ऑफ देम की वर्ब है स्टैंड टू। अब स्टैंड टू आपको याद है, इसको गेट टू या बिकम एलिजिबल टू भी बोलते हैं। If the government provides farm loan waivers, farmers stand to benefit from it. अगर सरकार कृषि लोन्स में वेवर प्रोवाइड करती है, राहत देती है कृषि के कर्ज में, तो सारे जो फार्मर्स हैं, किसान हैं, वो स्टैंड टू होते हैं, वो बिकम एलिजिबल होते हैं कि वो बेनिफिट करें इस चीज़ से, ठीक है ना। तो ये स्टैंड टू या गेट टू या बिकम एलिजिबल टू, आप तीनों ही फ्रेज यहाँ पे यूज़ कर सकते थे। फ्रेजेस को यूज़ करोगे नहीं तब तक आपके दिमाग में नहीं बैठेंगे। ये सेंटेंस मैं इसलिए बना के लाता हूँ, दिमाग में आप बिठा सको। चलिए आगे बढ़े। अ, हम्म, ये अनलेस वाला कॉन्सेप्ट आप कर चुके हो कई बार, रिवीजन करेंगे फटाफट से। तीन वर्ड्स हैं अपने पास, अनलेस, अनटिल और लेस्ट। अनलेस का मतलब होता है अगर ऐसा ना हो, अनटिल का मतलब होता है जब तक ऐसा ना हो, और लेस्ट का मतलब होता है कहीं ऐसा ना हो। तीनों की खासियत क्या है? अनलेस, अनटिल और लेस्ट के बाद में ना वाला सेंटेंस कभी ना लगाएं, क्योंकि इनमें खुद में ना आ चुका है। अब इनके बाद अफर्मेटिव क्लोज ही लगाओगे, नेगेटिव क्लोज नहीं लगाना है ना, नॉट वाला नहीं लगाना। जैसे unless you don't study hard you can't crack the exam. अगर तुम देखो, अगर ऐसा ना हो, अनलेस मतलब अगर, अगर ऐसा ना हो, अगर तुम स्टडी हार्ड ना करो तो आप Exam को क्रैक नहीं कर सकते हो। देखो हिंदी में तो ठीक है, तुम स्टडी हार्ड ना करो, यू डोंट स्टडी हार्ड, लेकिन इंग्लिश में गलत हो जाएगा, क्योंकि अनलेस में ऑलरेडी ना आ चुका है, अब फिर से ना की ज़रूरत नहीं है। तो क्या लिखेंगे आप, इस डोंट को निकाल दें, अफर्मेटिव सेंटेंस बन जाएगा इंडेफिनिट में, unless you study hard you can't crack the exam. Clear है? वैसे ही until the pandemic is not over mask are mandatory. Until मतलब जब तक ऐसा ना हो, जब तक पैंडमिक खत्म ना हो जाए मास्क बहुत ज़रूरी है, मैंडेटरी है। अब देखो पैंडमिक खत्म ना हो जाए, पैंडमिक इज नॉट ओवर हिंदी में ठीक है, लेकिन इंग्लिश में गलत है, अनटिल में ऑलरेडी नोट आ चुका है, तो क्या करेंगे, इस नोट को निकाल देंगे। Until the pandemic is over mask are mandatory. Last है लेस्ट, कहीं ऐसा ना हो, we must follow social distancing lest a third wave of the pandemic does not hit the country. हमें सोशल डिस्टेंसिंग को फॉलो करना चाहिए, कहीं ऐसा ना हो कि एक तीसरी वेव जो है पैंडेमिक की वो कंट्री को हिट कर दे। तो सबसे पहला काम क्या करना है, लेस्ट में ना आ चुका है तो यहाँ पे नॉट को निकाल दें।
ठीक है, और इसको बना देंगे affirmative sentence, hits the country. लेकिन लेस्ट की एक खासियत और भी है, इसके बाद में हमेशा वर्ब की बेस फॉर्म आएगी। तो पैंडमिक और थर्ड वेव के हिसाब से हिट्स मत लगाया ना, थर्ड वेव है सिंगुलर है, सिंगुलर वेव के लिए आप सिंगुलर वर्ब लगा के आए हो, पीछे एस लगाया है, हिट्स द कंट्री। लेकिन लेस्ट क्या कहता है, मेरे पीछे हमेशा लगेगा बेस फॉर्म, इस एस को निकाल दो, हिट द कंट्री ही आप लिखोगे। थोड़ा अजीब है इसका, है ना, आपको सुनकर लगेगा काउंटर इंट्यूटिव है, लेकिन ऐसा ही होता है। लेस्ट के बाद में वर्ब की बेस फॉर्म यूज की जाती है। ये बेस फॉर्म यूज करने का कारण क्या है, यहाँ पे एक शुड जो है ना वो हिडन है, इसको आप रख भी सकते हो, मना नहीं कर रहा आपको, शुड हिट द कंट्री ऐसा भी लिख सकते हो। लेकिन अगर नहीं भी रख रहे हो ना, शुड को निकाल भी रहे हो, तो भी आप शुड के हिसाब से वर्ब यूज करते हो बेस फॉर्म को। तो lest should hit the country ये भी ठीक है, और लेस्ट शुड को बीच में मान लो और निकाल दो, हिट द कंट्री ये भी ठीक है। चलिए, ये पूरा कॉन्सेप्ट है, एडवांस कॉन्सेप्ट, एक बार में सीख रहे हो, नोट करते जाया करो, स्क्रीनशॉट ले सकते हो। स्टूडेंट्स मुझसे बोलते हैं सर बीच में ग्रामर मत करवाया करो, हमारा फ्लो टूट जाता है। तो एक काम करो ना, अगर ये रूल्स आपको आते हैं तो आप इनको मिस कर दो। आपको मैंने क्वेश्चन दिया है, फटाफट इसका आंसर निकाल दो, मत सुनो पूरी बात। और अगर नहीं आता तो फिर कब सीखोगे, सिखाया जा रहा है तो वहाँ सीख लो। कह रहा है as experts have explained, the NGOs have to prove not only that the source of funding and their usage of funds is appropriate, but also establish that their work does not qualify as harmful to public interest or national security. Ambiguous terms that are left to MHA officials to define. अब अच्छे से जिसको ग्रामर आती है वो खुद ही बता दे सेंटेंस में क्या गलती है, और नहीं बता सकता तो फिर ग्रामर कॉन्सेप्ट सीख ले, ना। सेंटेंस गलत है, पहले आप खुद से चेक करके बताओ मुझे। कह रहा है जैसा कि एक्सपर्ट्स ने एक्सप्लेन किया है, बड़े-बड़े लोगों ने, समझदार लोगों ने समझाया है। क्या समझाया भाई कि एनजीओज है ना, इनको has to, have to, had to, इनको इस काम को करना पड़ेगा। जानते हो ना, हैज़ टू हैव टू मतलब करना ही पड़ेगा। तो एनजीओज को करना ही पड़ेगा प्रूव, साबित दो चीज़ों को, ना केवल सोर्स ऑफ फंडिंग को और उसके यूसेस ऑफ फंड को, वो दोनों अप्रोप्रिएट हैं, ना केवल इस चीज़ को कि जहाँ से पैसा आ रहा है और जहाँ पे इस्तेमाल हो रहा है, दोनों सही चीज़ें, सही बातें हैं। कह रहा है बल्कि बट ऑल्सो इसको भी ये इस्टेब्लिश करना पड़ेगा एनजीओज को दैट वो ये कि उनका वर्क जो है वो नहीं क्वालिफाई करता है, और किस तौर पे, इस तौर पे हार्मफुल टू पब्लिक इंटरेस्ट और नेशनल सिक्योरिटी, इस तौर पे कि उनका वर्क जो है पब्लिक इंटरेस्ट और नेशनल सिक्योरिटी के लिए हार्मफुल है। कह रहे हैं ये दो ऐसी एम्बिग्यूस टर्म्स हैं, ये दो, दो ऐसी अनक्लियर या, अ, विदाउट प्रिसीजन टर्म्स हैं जो कि लेफ्ट टू हैं, जो कि छोड़ दी गई हैं मिनिस्ट्री ऑफ ह्यूमन अफेयर्स के ऑफिशियल्स पे डिफाइन करने के लिए। वो बताएंगे कि कौन सा काम पब्लिक इंटरेस्ट में है, कौन सा नेशनल सिक्योरिटी में नहीं है, यही डिफाइन करेंगे और इसी के हिसाब से फंडिंग का लाइसेंस इनको मिलेगा।
आया समझ में? एक्सपर्ट्स की वर्ब है हैव एक्सप्लेन्ड, एनजीओज की वर्ब है हैव, हैव टू प्रूव मतलब प्रूव करना पड़ेगा, टू प्रूव यहाँ पे इन्फिनेटिव है। अच्छा, प्रूव किसको क्या करना है? पहला जो है सोर्स और यूसेस, इन दोनों की वर्ब है इज, और दूसरा क्या करना है? Their work does not qualify, the work की वर्ब है does not qualify. Harmful to, injurious to, pernicious to, detrimental to, baneful to, adverse to, इन सब के बाद में टू ही आता है, फोर नहीं लगता। फॉर एग्जाम्पल आप सेंटेंस देख रहे हो ऊपर, इसमें फोर लगा हुआ आपको बिल्कुल सही लगेगा। Smoking cigarettes is injurious for health, cigarettes को स्मोक करना हेल्थ के लिए इंजूरियस है। इंजूरियस का मतलब होता है हार्मफुल। ये सभी हार्मफुल के सिनोनिम है ना, detrimental, pernicious, injurious, baneful, adverse. तो आपको लगेगा इंजूरियस फॉर हेल्थ ठीक है, लेकिन ये सेंटेंस टेक्निकली गलत है। ये सारे वर्ड्स हार्मफुल, डेट्रीमेंटल और ये सब जो हैं अपने बाद क्या लेते हैं, टू को लेते हैं। प्रैक्टिकली चेक करके देखा करो, है ना, आपको सुनने में देखने में लगता, लग सकता है सही हो, लेकिन टेक्निकली वो गलत है, याद रखें इसको। चलो, एम्बिग्यूअस आप ऑलरेडी देख चुके हो, अनक्लियर हो जो, इसके आगे अन लगा दें, अनएम्बिग्यूअस, तो वो बन जाता है क्लियर यानी कि प्रिसाइज। दैट की वर्ब है आर लेफ्ट टू, दैट आया टर्म्स के लिए, वो वाली टर्म जो कि छोड़ दी गई है। अब देखो गलती कहाँ है, दो गलतियां हैं। पहली गलती सोर्स ऑफ फंडिंग और यूसेस ऑफ फंड्स, एंड से जुड़े हुए दो नाउन्स हैं, उनकी वर्ब दी हुई है इज। टेक्निकली होना चाहिए source of funding and their uses of funds are appropriate, ठीक है। ये तो हो गई पहली गलती, ये तो सिंपल सी है। दूसरी गलती ये है कि नॉट ओनली और बट ऑल्सो के बाद में सेम टाइप के वर्ड्स आते हैं। नॉट ओनली यहाँ लिखा हुआ है प्रूव पहले और बट ऑल्सो यहाँ पे लिखा हुआ है एस्टैब्लिश बाद में। तो हुआ क्या, आपको दो अलग अलग वर्ब्स दी गई हैं, तो नॉट ओनली बट ऑल्सो के बाद में रखें। क्या लिखो यहाँ पे, यहाँ लिखो नॉट ओनली टू प्रूव और यहाँ लिखो बट ऑल्सो टू एस्टैब्लिश। दूसरी बार टू निकाल दो क्योंकि टू ऑलरेडी यहाँ पे आ, आ चुका है। समझ में आ गया ना? नॉट ओनली को टू प्रूव से पहले आपको रखना है, ना कि टू प्रूव के बाद में। चलिए, बेसिक ग्रामर का कॉन्सेप्ट है, अच्छे से कर चुके हैं हम, आ जाओ आगे। कह रहा so as many as 2000 NGOs under scrutiny may be denied a renewal of their FCRA licence as the Missionaries of Charity and its रफली 200 firms around the country have been in this round. तो कह रहा है इसलिए लगभग एज मनी एज 2000 एनजीओ जो हैं, जो जांच के दायरे में अंडर स्क्रूटनी है, उनको मना किया जा सकता है, डिनाई किया जा सकता है नवीनीकरण रिन्यूअल उनके एफ सी आर ए एक्ट के अंदर के लाइसेंस का, फॉरेन फंडिंग के लाइसेंस का। कह रहा है जैसा कि मिशनरी ऑफ चैरिटी ये जो एनजीओ है और इसके लगभग 200 होम्स जो हैं, बच्चों के अनाथालय जो हैं पूरे देश में अराउंड द कंट्री, वो भी हो चुके हैं इस राउंड के अंदर, है ना। तो ऐसे 2000 एनजीओ को भी लाइसेंस के लिए मना किया जा सकता है, जैसे कि मिशनरी ऑफ चैरिटीज को ऑलरेडी किया जा चुका है। आगे सेंटेंस समझ में, एनजीओ की वर्ब है may be denied, missionary charities of 200 homes, इन दोनों की वर्ब है have been, present perfect tense में। रफली मतलब अप्रोक्सीमेटली, एज मनी एज का मतलब ही होता है अप्रोक्सीमेटली। मिशनरीज ऑफ चैरिटी पे एक पर्सनल एक्सपीरियंस मैं आपको बता देता हूँ। इस एनजीओ के हम ऑडिट कर चुके हैं। एक्चुअल में ऑडिट हम कर रहे थे जुवेनाइल जस्टिस एक्ट की, जिसके अंडर में ये काम करती है एनजीओ, है ना। इस एनजीओ का क्या काम होता है, बाहर से पैसा लाना देश में और उस पैसे से देश के अनाथालयों में या देश में अनाथालय चलाना, होम चलाना और अनाथ बच्चों को पालना, उनको खिलाना, पढ़ाना, बड़ा करना, एजुकेशन देना, नौकरी लगवाना, शादी करना, सब काम करते हैं ये। बाहर से पैसा लाते हैं और देश के ट्रैफिक सिग्नल से और झोंपड़पट्टी से और फुटपाथ से बच्चों को उठाते हैं जिनके माँ बाप ने उनको फेंक दिया है या जिनके माँ बाप है ही नहीं। देखो काम तो बड़ा नेक है, लेकिन गवर्नमेंट को इनसे क्या दिक्कत है? ये मिशनरी है। क्या करते हैं अंदर, वहाँ पे इनको रिलीजियस टीचिंग दी जाती है बच्चों को बाइबल की। वहाँ पे क्रिसमस, ईस्टर मनाया जाता है। हालांकि फोर्स्ड कन्वर्जन नहीं होता है, फोर्स्ड कन्वर्जन का कोई भी केस नहीं आया है, वो तो होने भी नहीं देगी सरकार। लेकिन ओवरऑल बच्चों को एक एनवायरनमेंट ऐसा मिल जाता है कि वो क्रिश्चियन रिलीजियस टीचिंग से जुड़ जाते हैं, तो बड़े होकर के वो एज ए क्रिश्चियन ही अपनी आइडेंटिटी को जो है समझते हैं। तो इन चीज़ों से सरकार को प्रॉब्लम है। अब ये दो पहलू वाली चीज़ है, ये पैसा ला करके देश के बच्चों को पला बुला करके बड़ा कर रही है, लेकिन वहीं पे वो बच्चे जो है क्रिश्चियन आइडेंटिटी वाले बन रहे हैं, चाहे वो मुस्लिम हो चाहे वो हिंदू हो। तो ये सरकार और इन एनजीओ के बीच का झगड़ा है। तो ये अपनी अपनी वो है ऑब्जेक्टिव सोच है इस बारे में, है ना। सरकार को लगता है कि ये गलत कर रहे हैं, कुछ लोगों को ये भी लगता होगा ये तो बहुत अच्छा काम है जो कर रहे हैं ये लोग। कह रहा है contrary to the government's defence that it is only following accounting and audit procedures, it seems clear that organizations that have particularly faced the Modi government's ire are those that work in specific sensitive areas. Pollution and climate change issues, human rights, child labor, human slavery, health and religious NGOs, particularly Christian and Islamic charities, जैसी मैं आपको बात कर रहा था। कह रहा बिल्कुल उल्टा, कॉन्ट्रेरी टू सरकार के डिफेंस के, सरकार की इस बचाव के, सरकार की आर्गुमेंट के जो सरकार ने अपने बचाव में दी है, दैट वो ये कि कि सरकार सिर्फ फॉलो कर रही है अकाउंटिंग और ऑडिट प्रोसीजर को। सरकार कह रही है कि हमें टाइम लग रहा है लाइसेंस को देने में क्योंकि हम अकाउंटिंग ऑडिट प्रोसीजर को फॉलो करवा रहे हैं। कह रहा बिल्कुल इससे उल्टा, ये चीज़ बिल्कुल सीम्स है, साफ होती है, क्लियर होती है, दिखाई देती है कि जो ऑर्गेनाइजेशंस हैं, जो एनजीओज हैं, जिन्होंने खास करके सामना किया है मोदी गवर्नमेंट के गुस्से का, वो वो वाली हैं, आयर मतलब गुस्सा, वो वो वाली ऑर्गेनाइजेशंस हैं जो कि वर्क करती हैं खास सेंसिटिव संवेदनशील एरियाज में, फील्ड्स में। अब वो संवेदनशील या सेंसिटिव एरियाज कौन से हैं? Pollution and climate change issues, human rights, child labour and human slavery. सब जानते हो ना आप, ह्यूमन स्लेवरी मतलब दास प्रथा, बंधु प्रथा, जिसमें आप किसी को बंधुआ मजदूर बना लेते हो। चाइल्ड लेबर आप जानते हो। हेल्थ में रिलीजियस एनजीओज हैं, पर्टिकुलरली क्रिश्चियन और इस्लामिक चैरिटीज़, जैसे ऊपर बताया था आपको मैंने मिशनरी ऑफ चैरिटीज़। तो सरकार तो ये कहती है कि हमें कोई इनसे कोई गुस्सा नहीं है, हम तो अपनी अकाउंटिंग प्रोसेस करवा रहे हैं, जब तक वो पूरी नहीं होती इनकी फॉरेन फंडिंग बंद है। लेकिन साफ दिख रहा है कि इन पे गुस्सा इसी बात का है कि इन स्पेसिफिक एरियाज में ये काम करती हैं जो शायद सरकार को अपनी पॉलिसी से थोड़े से अलग लगते हैं, है ना। अब देख लेते हैं सेंटेंस की स्ट्रक्चर क्या है। कॉन्ट्रेरी मतलब बिल्कुल उल्टा, कॉन्ट्रेरी टू मतलब बिल्कुल उल्टा। इट की वर्ब है इज, Is following है ना, प्रेजेंट कंटिन्यूस टेंस में। यहाँ पे इट की वर्ब है सीम्स। ऑर्गेनाइजेशंस की वर्ब है आर, दैट की वर्ब है पर्टिकुलरली फेस्ड। ऑर्गेनाइजेशंस के लिए दैट आया है, है ना, इसलिए वर्ब भी प्लूरल है। Relative pronoun that, verb plural लेगा एंटीसीडेंट के हिसाब से। यहाँ पे दैट की वर्ब है, वर्ब है वर्क। स्लेवरी मतलब आप जानते हैं, है ना, किसी को अपना स्लेव बना लेना। आयर का मतलब है गुस्सा, एंगर, रेज, फ्यूरी, किसी के लिए बहुत ज़्यादा एक्सट्रीम गुस्सा। चलिए आगे बढ़े। कह रहा है prominent names among the early nearly 20,000 NGOs to have lost their foreign funding licenses since 2014 include Amnesty International, Greenpeace India, People's Watch, European Climate Foundation, Compassion International and the Gates Foundation backed Public Health Foundation of India. अब कह रहा है ये अभी की बात नहीं है, 2014 से हो रहा है। बड़ी बड़ी नेम्स जो हैं, प्रोमिनेंट नेम्स, वेरी इंपॉर्टेंट या एमिनेंट नेम्स है ना, प्रोमिनेंट। कह रहा है जो नाम है और किन में से, लगभग 20,000 एनजीओज में से जो खो चुके हैं, जो मतलब दे चुके हैं अपनी, और क्या फॉरेन फंडिंग के लाइसेंस को, और कब से, सन 2014 से। कह रहा है उन नामों में शुमार है, इंक्लूड है ये सारे बड़े बड़े नाम। नाम आपके सामने है, ये वो ऑर्गेनाइजेशन है जो दुनिया भर में काम करती हैं, इंडिया स्पेसिफिक ऑर्गेनाइजेशन नहीं है। Amnesty International, Greenpeace India है ना, पूरी दुनिया में काम करने वाली ऑर्गेनाइजेशंस हैं। नेम्स की वर्ब है include, plural noun, plural verb. Prominent मतलब बहुत बड़ा, इसको प्री एमिनेंट भी बोलते हैं, प्रेमिनेंट या एमिनेंट है ना। एमिनेंट, प्रोमिनेंट और प्री एमिनेंट तीनों का मतलब एक ही है, बहुत बड़ा, वेरी इंपॉर्टेंट। चलिए आगे बढ़ेंगे। कह रहा है if the government has ample evidence to prove that Indians are better off without the work of these internationally renowned organizations, then it has yet to show it. वही बात है, कह रहा है अगर सरकार के पास बहुत सारी एविडेंस है, 2014 से इतने बड़े बड़े एनजीओ की फंडिंग खत्म कर दी है, क्या सरकार के पास इतनी सारी एम्पल एविडेंस है ये प्रूव करने के लिए, साबित करने के लिए कि इंडियंस जो हैं वो बेटर स्टेट में है। बेटर ऑफ का मतलब होता है in a better situation. Indians एक अच्छी स्टेट में है बिना काम के इन एनजीओ के, इन इंटरनेशनली रिनाउंड ऑर्गेनाइजेशंस के, दुनिया भर में जानी मानी संस्थाओं के। तो कह रहा है तब सरकार अभी भी बाकी है, येट है इस एविडेंस को दिखाना। अगर पिछले सात सालों में सरकार को लगा है ऐसे सबूत मिले हैं, तो सात आठ सालों में सरकार ने इन सबूतों को किसी के सामने रखा नहीं है। गवर्नमेंट की वो है हैज़ एम्पल मतलब बहुत सारा, प्लेंटीफुल, कोपियस है ना, अबंडेंट। इंडियंस की वो है आर। जब आप बेटर ऑफ होते हो तो आप बेटर सिचुएशन में होते हो, वर्स ऑफ होते हो तो मतलब बुरी हालात में होते हो। Worse off, better off. O double F लगाना कॉमन सी मिस्टेक है, इसके बाद में ऑफ लगाया तो सिंगल एफ वाला नहीं आता, better off, O double F. Renown की स्पेलिंग देख लेना भाई, ये वर्ड बनता है री प्लस में नॉन से। नॉन मतलब जाना हुआ, री मतलब हर तरफ बार बार जाना हुआ, हर तरफ जाना हुआ। लेकिन रिनाउन की स्पेलिंग जब बनाते हो तब आप क्या करते हो, इस के को निकाल देते हो। तो ऐसा मत बनाया ना रिनाउंड, नो प्लस में री को जोड़ दिया, ऐसा नहीं बनता स्पेलिंग, ठीक है ना। रिनाउंड की स्पेलिंग में के नहीं आता है। वेल नोन बोलोगे, फेमस बोलोगे, रिनाउंड। आज के क्विज में आएगा ये। इट की वर्ब है हैज। कर it is time the government gives a more transparent accounts of its account of its actions against NGOs which at present appear to mirror those in China and Russia, which have used their NGO laws to shut down dissent and criticism. कह रहा वक्त आ गया, इट इज टाइम। किस चीज़ का भाई? सरकार दे दे और ज़्यादा साफ सुथरा अकाउंट और ज़्यादा ट्रांसपेरेंट ब्यौरा अपनी हरकतों का, अपने एक्शंस का इन एनजीओज के खिलाफ। कह रहा है वो वाली हरकतें जो आजकल की डेट में अपीयर होती हैं, दिखाई देती हैं, मिरर करने वाली, एक परछाई बनने वाली, मिरर करना मतलब बिल्कुल वैसा ही दिखना, परछाई की तरह, जो कि है चाइना और रशिया में। कह रहा है जिन्होंने, दो ऐसी कंट्रीज हैं जिन्होंने इस्तेमाल में लिया है, यूज़ किया है अपने एनजीओ लॉज को बंद करने के लिए क्रिटिसिज्म और अपनी डिसेंट को, अपने खिलाफ गुस्से और क्रिटिसिज्म को शांत करने के लिए एनजीओ के लॉज को यूज़ करते हैं। तो रशिया और चाइना की राह पे इंडिया भी चल रहा है, अपने यहाँ ह्यूमन वेलफेयर के लिए काम करने वाले एनजीओ को बंद करवा रहा है। अगर ऐसा नहीं है तो सरकार को साफ साफ ब्यौरा इस चीज़ का देना चाहिए, अपना नाम रशिया और चाइना की लिस्ट में शुमार नहीं होने देना चाहिए। इट की वर्ब है इस, गवर्नमेंट की वर्ब है गिव्स। यहाँ पे पास्ट सब्जेक्टिव मूड भी लग सकता था, गवर्नमेंट गेव भी हो सकता था, याद है ना आपको। इट इज टाइम प्लस में वर्ब की सेकंड फॉर्म, लेकिन subjunctive mood is not an obligation. यहाँ गेव लगा देते तो ठीक है, नहीं लगाया तो कोई फांसी नहीं है। सब्जंक्टिव मूड कभी भी ऑब्लिगेशन नहीं होता, ठीक है। विच की वर्ब है अपीयर और विच की वर्ब है हैव यूज्ड। डिसेंट का मतलब होता है डिससेटिस्फेक्शन या डिसएग्रीमेंट, आपके लिए रोष या गुस्सा डिसेंट कहलाता है। कह रहा the actions in India over foreign hand concerns seem more hypocritical given the relative ease with which political parties are able to access foreign funds for their campaigns through electoral bonds under the same FCRA that seeks to restrict funds to NGOs. अब इस पूरी घटना की एक आयरनी भी है, इसमें एक मजे की बात भी है। कह रहा है जो एक्शंस है ना इंडिया में, और किसके ऊपर, विदेशी ताकतों के हाथ, हाथ के कंसर्न्स के ऊपर। भाई ये जो सारे काम कर रही है सरकार, ये इसीलिए कर रही है कि विदेशी ताकतों का, फॉरेन पावर्स का हाथ है, फॉरेन हैंड के कंसर्न्स है। कह रहा है ये सारे जो एक्शंस है ना विदेशियों के नाम पे, ये दिखाई देते हैं हिपोक्रिटिकल, दिखावे भरे। अच्छा क्यों भाई, किस लिए? देखते हुए, गिवन, कंसीडर करते हुए उस तुलनात्मक ईज को, आसानी को, रिलेटिव ईज को, जिसके साथ में विद विच पॉलिटिकल पार्टियां एबल हैं एक्सेस करने के लिए, पाने के लिए विदेशी पैसे को अपने चुनावी अभियानों के लिए, कैंपेन्स के लिए, इलेक्टोरल कैंपेन्स के लिए, और किसके जरिए, इलेक्टोरल बॉन्ड नाम की स्कीम के जरिए। कह रहा है और इसी F C R F C R A act के नीचे जो कि कोशिश करता है रेस्ट्रिक्ट करने का, रोक देने का फंड्स को इन एन जी ओज़ को। जिस एफ सी आर ए एक्ट को लगा करके आप एन जी ओज़ की फंडिंग रोक रहे हो, वो एन जी ओज़ जिनके काम से आपको अच्छा नहीं लगता है, आपकी बुराई करते हैं इसलिए रोक रहे हो, वही एफ सी आर एक्ट का यूज़ करके आप अपने चुनावी अभियानों में इलेक्टोरल बॉन्ड्स के स्कीम के जरिए फॉरेन से पैसा मंगाते भी हो। तो जब आप पैसा मंगा सकते हो, अपनी पार्टी चला सकते हो बाहर से पैसा ला करके, वही एक्ट लगा करके आप दूसरों का पैसा क्यों रोक रहे हो, है ना? ये एक संस्थाएं तो काम कर रही हैं पब्लिकली, समझ गए? चलो आगे बढ़ते हैं। एक्शंस की वर्ब है सीम, पॉलिटिकल पार्टीज की वर्ब है आर, दैट की वर्ब है सिक्स। इलेक्टोरल बॉन्ड एक स्कीम का नाम है जिसमें आप अपना बिना नाम बताए किसी भी पॉलिटिकल पार्टी को चंदा दे सकते हो। उस पार्टी को जानने की ज़रूरत भी नहीं है और आपको बताने की ज़रूरत भी नहीं है, समझ गए? गिवन मतलब कंसीडरिंग, हाइपोक्रिटिकल मतलब दिखावे भरा, चलिए कैंपेन मतलब अभियान। कह रहा है दैट की वर्ब है सिक्स। कह रहा है at a time when India is facing the crippling effects of COVID nineteen pandemic and a long term economic crisis, the government's moves that have resulted in an estimated 30% drop in international non-profit contributions only hurt the poorest and most vulnerable recipients of philanthropic efforts, particularly those by NGOs working in areas where government aid fails to reach. ये लास्ट वाला सेंटेंस इस पूरे आर्टिकल की आत्मा है, ध्यान से समझो, लंबा है। कह रहा है ऐसे एक वक्त पे एट अ टाइम, कब भाई? जब इंडिया सामना कर रहा है, फेस कर रहा है अपाहिज बना देने वाले इफेक्ट्स को, क्रिपलिंग, याद है ना, क्रिपलिंग, डेबिलिटेटिंग, क्रिपल बना देने वाले असरों को, इफेक्ट्स को कोविड नाइन्टीन की बीमारी के पेंडेमिक के, और एक लंबे वक्त पे चलने वाले इकोनॉमिक क्राइसिस को, लॉन्ग टर्म इकोनॉमिक क्राइसिस को। कह रहा है ऐसे एक वक्त पे जब इंडिया में ये सब चल रहा है, सरकार की जो हरकतें हैं ना, मूव्स हैं, जिन्हों जो रिजल्ट हुई हैं, जिनका नतीजा निकला है लगभग तीस टका का ड्रॉप, तीस टका की कमी, और किसमें? इंटरनेशनल नॉन प्रॉफिट कंट्रीब्यूशन में, बाहर से आने वाले बिना प्रॉफिट के कंट्रीब्यूशन में, जो सिर्फ लोगों की सेवा में लगाया जाता है। कह रहा है ऐसे जो मूव्स हैं सरकार के, वो हर्ट करते हैं सबसे गरीब और सबसे कमज़ोर रेसिपिएंट्स को, इन जो इन पैसों के रेसिपिएंट मतलब जिनको पैसा मिलता है, और किस चीज़ के लिए कमज़ोर हर्ट करते हैं? फिलैंथ्रोपिक एफर्ट्स को। फिलैंथ्रोपिक मतलब चैरिटी, वेलफेयर में लगाया गया पैसा या एफर्ट। आया समझ में? तो ऐसे टाइम पे सरकार की मूव जो है ना, तीस परसेंट ड्रॉप आया, इससे सबसे गरीब लोगों को जो फ़ायदा मिलना था वो फ़ायदा इस मूव से, सरकार की हरकत से नहीं मिल रहा पैंडमिक के बिल्कुल बीच। कह रहा है खास करके उन एनजीओ के द्वारा जो वर्क कर रहे हैं ऐसे एरियाज़ में जहाँ पे सरकार की जो सहायता है, जो मदद है, जो एड है, वो फेल हो जाती है रीच करने में, जहाँ पे सरकार कुछ भी नहीं कर पाती है। तो जहाँ पे इस एरिया में कोई एनजीओ काम कर रहा है तो उसकी फंडिंग नहीं रुकनी चाहिए, क्योंकि वक्त बुरा है, पैसा जहाँ से मिल रहा है देश की सेवा में लगे। इंडिया की वो है इज फेसिंग, गवर्नमेंट मूव की वर्ब है हर्ट, दैट आया मूव्स के लिए, दैट की वर्ब है हैव रिजल्टेड, प्लूरल, देखो प्लूरल वर्ब दी गई है क्योंकि एंटीसीडेंट प्लूरल था, रिलेटिव प्रोनाउन की यही खासियत होती है। द पूरेस्ट और द मोस्ट वल्नरेबल, दो बार द लिखने की जरूरत नहीं है, अगर दो सुपरलेटिव डिग्री मिली हुई है बीच में एंड आया तो एक के पहले द को लगा दो। फिलैंथ्रोपिक मतलब लोगों की भलाई वाला, जो जिसमें चैरिटी हो, जिसमें दान दान चंदा हो, है ना, दान पुण्य का काम कहलाता है फिलैंथ्रोपिक एफर्ट्स। एड की वर्ब है फेल्स, एड का मतलब होता है जो है हेल्प या मदद। चलिए इंटरेस्टिंग आर्टिकल था, अब फटाफट क्विज की तरफ बढ़ेंगे। ये अपना क्विज है आज का, पांचों क्वेश्चन आप देख सकते हो फटाफट, छह क्वेश्चन है। रिनाउन की स्पेलिंग आपको मैंने अच्छे से करवा दी है, ढूंढ के बता दो इनमें से कौन सी होगी, है ना, रिनाउंड। इसमें आपको बताना है टू फिफ्थ वन फिफ्थ कैसे यूज़ करोगे फर्स्ट क्वेश्चन में, थर्ड क्वेश्चन में। फिर आपको यहाँ पे बताना है वन फिफ्थ टू फिफ्थ जो भी यूज़ करोगे उसकी वर्ब कैसे चूज़ करोगे फोर्थ क्वेश्चन में। और फिफ्थ के अंदर आपको बताना है लेस्ट को कैसे यूज़ किया जाता है, इसके बाद में क्या लगाया जाता है, किस टाइप की वर्ब। फर्स्ट और सेकंड में आपको दो एरर्स मिलेंगी, आपको चेक करके बताना है नॉट ओनली बट ऑल्सो क्या सही तरह से यूज़ किए गए हैं या नहीं, और जो स्प्रेड नाम की वर्ब है उसकी V one V two V three में कोई फ़र्क होता है या नहीं। तो स्प्रेड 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 कैसे चलती है आपको चेक करना है, और नॉट ओनली बट ऑल्सो कैसे चलते हैं ये भी आपको चेक करके बताना है। सब कुछ करवा चुका हूँ, एक भी चीज़ ऐसी नहीं है जो नहीं आती। फिर ये मत बोला करो सर आपने सोल्यूशन नहीं करवाया, पूरे आर्टिकल में सोल्यूशन नहीं था, एक एक चीज़ को आपने ढंग से सीख लिया है। अगर आर्टिकल मन से सीखा है, पढ़ा है, तो छः में से छः मार्क्स आपको मिलने चाहिए, कम से कम चार या पाँच मिलेंगे। कमेंट सेक्शन से आंसर्स को चेक करो, फर्स्ट कमेंट में डाल रहा हूँ, और अपने आंसर से मेरे आंसर को बताना कितने मार्क्स आपको मिले चेक करके। कोई भी क्वेरी हो रिलेटिंग टू कोर्स, इस नंबर पे आप व्हाट्सएप करके मुझे बता सकते हैं। कल से प्राइसेस बढ़ेंगे, थोड़े से बढ़ेंगे, जीएसटी लगने लगेगा, फ़ायदा ले सकते हो। अच्छा, एक क्वेश्चन रख रहा हूँ डिस्क्रिप्टिव का आपके सामने। ये जो एनजीओ का क्वेश्चन है अपने आप में बड़ा थोड़ा सा ना कॉन्ट्रोवर्शियल है, तो दो आस्पेक्ट हैं इसके। कुछ एनजीओ वास्तव में इंडिया में ऐसे हैं जो इंडियन नेशनल इंटरेस्ट को जो है परेशान कर रहे हैं, मैं नाम नहीं लेना चाहूँगा। जैसे एक एनजीओ के बारे में आपने सुना होगा जो रोड्स को बड़ा नहीं होने दे रहा है लद्दाख एरिया के अंदर, हिमाचल के एरिया के अंदर, कि वहाँ से रोड्स बड़ी होने पे इंडिया और चाइना के बीच में वॉर होती है तो बड़ी आसानी से इंडिया अपनी मिसाइल्स को ट्रांसपोर्ट कर सकता है। लेकिन उस एनजीओ ने सुप्रीम कोर्ट में पिछले तीन सालों से रेट लगाई हुई है कि सरकार रोड को बड़ी ना करे, है ना, इससे एनवायरनमेंट को नुकसान होगा। तो ऐसे एनजीओ भी हैं इंडिया में जो ऐसी एक्टिविटीज़ में शामिल हैं। लेकिन कुछ एनजीओ ऐसे भी हैं जैसे मिशनरीज ऑफ चैरिटीज़, जो कि अब मिशनरी है, क्रिश्चियन ऑर्गेनाइजेशन है, लेकिन बच्चों को खिलाती पिलाती बड़ा करती है, उनको नौकरी दिलवाती है। तो ये दोनों एस्पेक्ट वाली बात है। आपके हिसाब से ये जो सरकार कर रही है कितना जस्टिफाइड है, अपने विचार ज़रूर से लिखें, तीन कमेंट्स के अंदर कमेंट सेक्शन में डालें, ठीक है। शिक्षित आदमी की तरह लिखना, एजुकेटेड पर्सन की तरह। ऐसा काम कुछ मत करना जो आपको भी शोभा ना दे और आपके घर वालों ने जो संस्कार आपको दिए हैं उनके ऊपर भी जस्टिफाई ना हो, है ना। अच्छी बात लिखना तभी लिख पाओ, सब पढ़ पाएँ। चलिए अब मुलाकात होगी कल, अंटिल देन साइनिंग आउट।